कोई ऐसा करता है तो हम इसके बारे में हमें डर लगता है, हमें बुरा लगता है, हम सोचते हैं हम किससे बताएँ, किससे शेयर करें ऐसी बात। तो हम इस चीज़ को किस अपने घर में किसी बड़े पर्सन से या अपने पेरेंट्स से या किसी ऐसे पर्सन से जिससे आप ट्रस्ट करते हो, जिस पे आप भरोसा करते हो, जिसको पता है कि उसका टच आपको हमेशा गुड लगता है, जैसे कि आपके पेरेंट्स हैं, आपके कुछ फ्रेंड्स हैं, आपके दादा दादी हैं या कुछ ऐसे लोग जिस पे आप बहुत भरोसा करते हैं, तो आप उनसे ये बात शेयर कर सकते हैं कि आज मुझे कोई मिला था, कोई किसी ने मुझे ऐसे टच किया, या ये अंकल हैं, वो वो अंकल हैं, वो मुझे ऐसे टच कर रहा था, मुझे बुरा लग रहा था। तो आप वो बात उनसे शेयर कर सकते हो, उन्हें बता सकते हो। आपको ये बात छुपानी नहीं चाहिए, अपने पेरेंट्स से ये बातें ज़रूर शेयर करनी चाहिए। अगर आपको किसी अनकंफर्टेबल टच का कभी फील होता है, कुछ फीलिंग कभी ऐसी होती है, तो you can share it with your parents. आप अपने पेरेंट्स से ज़रूर शेयर कर सकते हो। और अगर नहीं आप शेयर कर पा रहे हो तो आप किसी भरोसेमंद इंसान से जिस पे आपको पूरा ट्रस्ट ट्रस्ट है, जिस पे आपको पूरा भरोसा है, जिसका टच हमेशा आपको गुड लगता है, तो आप उससे ये बातें शेयर कर सकते हो, उन्हें बता सकते हो कि नहीं, किसी के टच से मुझे ऐसी प्रॉब्लम हो रही है। आप उनसे बात करके अपने मन की बातें शेयर कर सकते हो और बताना भी ज़रूरी है। We should be able to differentiate between the good touch and the bad bad touch. हम लोगों को ये, हम इसके काबिल होने चाहिए कि हमें गुड टच और बैड टच के बीच में डिफरेंस पता हो, हम उन दोनों दोनों चीज़ों में डिफरेंस पता लगा सकें, हमें समझ में आ सके कि ये गुड टच है या फिर बैड टच है। हमें ये चीज़ें खुद से समझनी चाहिए कि हमें कौन सा टच सही लग रहा है, कौन सा टच गुड लग रहा है और कौन सा टच, कौन किस किस चीज़ का छूना हमें बुरा लग रहा है। क्योंकि हमारी बॉडी, हमारे सेंसेस भी हमें, हमने अभी पढ़ा था फाइव सेंसेस, तो हम उन सेंसेस से हमें समझना चाहिए और हमें समझ में आना भी चाहिए कि कौन सा गुड टच है, कौन सा टच हमें सही लग रहा है, कौन सा टच बुरा लग रहा है। ये नहीं कि अगर कोई टच आपको अनकंफर्टेबल फील हो रहा है तो आप उसे इग्नोर कर दो कि अरे जाने तो क्या पता ऐसा होता हो। नहीं, इग्नोर नहीं करना चाहिए, हमें समझ में आ जाना चाहिए और ये तुरंत समझ में आ जाता है कि आपको कौन सा टच बुरा लग रहा है, आपको उसे इग्नोर नहीं करना चाहिए। We should stay away from the people who make us feel uncomfortable. और हमें उन लोगों से दूर रहना चाहिए जो लोग जिनका टच हमें अनकंफर्टेबल फील कराता है, जिनके आसपास रहने से हमें अनकंफर्टेबल, हमें बुरा फील होता है, हम नॉर्मल नहीं रह पाते हैं, हम रिलैक्स नहीं फील कर पाते हैं, हमें डर लगता है, उन लोगों से हमें दूर रहना चाहिए और उनके बारे में अपने घर के बड़ों को, अपने पेरेंट्स को ज़रूर बताना चाहिए। हमें किसी से डर के चुप के बैठना नहीं चाहिए, हमें बताना चाहिए, उसकी शिकायत भी करनी चाहिए अगर आपको वो सच में बहुत बुरा लग रहा है तो। इस तरह करने से आपको उस चीज़ से डर भी नहीं लगेगा और आपको जो बैड टच कर रहा है आप उससे दूर भी रह सकते हो और उसके टच से भी दूर रह सकते हो और अच्छे लोगों के साथ, अच्छे टच के साथ खुशी खुशी रह सकते हो। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि गुड टच और बैड टच क्या होता है और आपको उस पर्सन से दूर रहना चाहिए जिसको आप, जिसका टच आपको अनकंफर्टेबल लगता है। उस पर्सन को अगर आप के साथ कभी ऐसा होता है तो आप उस पर्सन को चिल्ला कर मना कर सकते हो कि प्लीज़ स्टॉप, आप ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि मैंने आपको ये राइट नहीं दिया है और आपका टच करना मुझे बुरा लग रहा है। और इस बारे में आप अपने घर के पेरेंट्स से या किसी ट्रस्टेड पर्सन या फ्रेंड से आप बता भी सकते हो। ओके, सो हमने यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखी, ये हमारा चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। अब now we will do some exercises. यहाँ पर कुछ पिक्स बनी हुई थी, photos, parent hugging a kid. अगर पेरेंट्स अपने बच्चों को इस तरह से हग करते हैं, गले लगाते हैं तो वो अच्छा होता है, वो गुड टच होता है। हम अपने पेट्स को खिलाते हैं, छोटे बच्चों को खिलाते हैं या किसी के गले लगते हैं तो भी वो अच्छा टच होता है, वो हम अच्छे इंटेंशन से कर रहे हैं, it is a good touch also. Now we will do some exercises. Put a tick for good touch and cross for a bad touch. अब हम लोग इसमें ये तीन सेंटेंस लिखे हैं, इसमें जो गुड, गुड टच वाली चीज़ें होंगी उसमें हम टिक लगाएंगे और जो बैड टच, जो बुरे टच वाली चीज़ें होंगी उन्हें हम, उस पर हम क्रॉस लगाएंगे। ठीक है। First one, hugging your parents, अपने पेरेंट्स को हग करना, अपने पेरेंट्स को गले लगाना, क्या ये गुड टच है? क्या इस, ये अच्छा टच है? Yes, it is a good touch. ये ऐसा टच करने में हमें बुरा नहीं लगता, हम कंफर्टेबल अपने पेरेंट्स को गले लगाने से, उनके साथ होने से, उनको हग करने से, तो इस पे हम टिक लगाएंगे। We will put a tick here. Second one, cuddling your pets, अपने पेरेंट्स को अपने आर्म्स के बीच से पकड़ना, उन्हें भी एक तरह से हग करना, पूरी तरह से हग नहीं करते बट इस तरह से हम उन्हें अपने आर्म्स में अपने उनको होल्ड करते हैं, उन्हें पकड़ते हैं, तो इस तरह से हम खेलते हैं उनके साथ, उन्हें पकड़ते हैं, तो ये कैसा टच है? गुड टच है, ऐसा इसमें अच्छा लगता है, हम इसमें बुरा नहीं फील करते, हम कंफर्टेबल रहते हैं, हम रिलैक्स रहते हैं, नॉर्मल रहते हैं, तो ये गुड टच हो गया। ठीक, यहाँ पर हम टिक लगाएंगे। Third one, a stranger touching your hand, अगर कोई अजनबी आपके हाथों को टच करता है, अगर कोई अजनबी जिसे आप नहीं जानते हो, आप जिसको नहीं पहचानते हो, वो अगर आपके हाथों को टच कर रहा है तो आपको कैसा लगेगा? बुरा लगेगा, आप कंफर्टेबल नहीं रहेंगे।
तो ये बैड टच हो जाएगा, तो हम यहाँ पर क्रॉस लगाएंगे। सी, हम अगर आपको ये लगता है कि हम गुड टच और बैड टच में कैसे डिफ्रेंशिएट करें, कैसे पता लगाएं कि कौन सा गुड टच है कौन सा बैड टच है, तो ईजी एग्जाम्पल है कि अगर आपको कोई भी टच करने से आपको बुरा नहीं लग रहा है, आप कंफर्टेबल हो उसमें, आप नॉर्मल लग रहा है आपको, तो वो गुड टच है। बट अगर किसी का टच आपको करने से आपको बुरा लग रहा है और आप उसमें कंफर्टेबल नहीं हो, आपकी बॉडी को अच्छा नहीं लग रहा है, तो that means a bad touch, आप उसको तुरंत मना कर सकते हो, ठीक है। तो हमारी ये एक्सरसाइज यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। After this you have to do these key terms. ये की टर्म्स हैं, आपको ये की टर्म्स करने हैं। Good touch, a touch which gives us happiness and makes us feel comfortable. Good touch वो होता है जिसके टच करने से हमें खुशी होती है और हम कंफर्टेबल फील करते हैं, हमें बुरा नहीं लगता। Bad touch, a touch which makes you feel uncomfortable. और बैड टच वो होता है जिसके, जिसके टच होने से हमें अनकंफर्टेबल फील होता है, हम रिलैक्स फील नहीं करते हैं, हम बुरा फील करते हैं, हमें हमारी बॉडी कंफर्टेबल नहीं रहती, हम नॉर्मल नहीं फील करते हैं, ठीक है। तो ये दोनों की टर्म्स हो गए। साथ में आपको ये वाले की टर्म्स भी करने हैं। Comfortable to be at ease मतलब हम ईजिली नॉर्मली आराम से रहते हैं। Cuddle, hold in one's arms. Cuddle मतलब किसी के आर्म्स में उसके बीच में होल्ड करना, पकड़ना, ठीक है। तो आपको ये चारों की टर्म्स करने हैं, good touch, bad touch, comfortable and cuddle, ये सारे आपको करने हैं। So these exercises will be in your worksheet today, you will have to complete it. जैसे, जैसे कि हमारा ये चैप्टर यहाँ तक कंप्लीट हो गया है, कल भी आपने वर्कशीट 1 सॉल्व करी होगी, I hope so you have done it. And आपको आज ये वर्कशीट 2 कंप्लीट करनी है। एंड इसके बाद in the next video we will do the rest of the exercises of this chapter. इस चैप्टर की आगे की एक्सरसाइजेज हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। So just complete your work till here, till here, read the chapter and do these exercises in your copy. ठीक है, solve the worksheet. You will get all this matter from the school's website, that is www.srms.co.in. आपको वहाँ से ये PDF और worksheet मिल जाएगी। So just complete it till here. We'll meet you in the complete it till here. Okay, don't forget to do these two also. Just do your work. We'll meet you in the next video. Thank you. Bye bye.